नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel om tricks में। बड़ी खबर आ रही है यूपी बोर्ड परीक्षा दो हज़ार बीस के लिए। ये खबर प्रकाशित हुई थी नवंबर सात दो हज़ार उन्नीस और हम बात कर रहे हैं हिंदुस्तान पेपर से। हिंदुस्तान पेपर आप देख सकते हो, सात तारीख की खबर यहाँ पे अपडेटेड है। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं इस खबर के बारे में। यूपी बोर्ड एग्जाम दो हज़ार उन्नीस बीस, यूपी बोर्ड ने पहली बार रखी ये शर्त, नौ नवंबर को आएगी ऑनलाइन केंद्रों की लिस्ट। दोस्तों ऑनलाइन केंद्र जो हैं आपके परीक्षा केंद्र हैं जहां पे बॉयज़ अपना एग्जाम देंगे, तो उसके लिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि नौ तारीख को आपकी लिस्ट जारी कर दी जाएगी। सबसे पहले लिस्ट आपको हमारे चैनल पे मिलेगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकॉन ज़रूर दबा लेना। आइए जानते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों पूरी खबर पढ़ना शुरू करते हैं। यूपी बोर्ड से मान्यता प्राप्त प्रदेश भर के जिन स्कूलों के ऊपर हाई टेंशन तार गुजरते हैं वो इस बार हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए केंद्र नहीं बनाए गए हैं। यहाँ पे कुछ तारों के बारे में बताया जा रहा है। जो हाई टेंशन तार हैं वो अगर स्कूल के ऊपर से गुजरेंगे तो वहाँ पे केंद्र नहीं बनाया जाएगा, क्योंकि उन तारों के द्वारा आपको नकल किसी भी प्रकार से कराई जा सकती है। और बात करते हैं, इनमें प्रयागराज के सात वित्तहीन स्कूल भी शामिल किए गए हैं। प्रयागराज में से सात स्कूल पकड़े गए हैं जिन स्कूल के ऊपर से ये तार गुजरते हैं। और उसी के साथ पंद्रह जुलाई को बलरामपुर में के उतौरा और विष्णुपुर परिषदीय प्राइमरी स्कूल के ग्यारह हज़ार से भी हाई टेंशन लाइन गुजरने के कारण पचपन छात्रों के घायल होने की घटना को गंभीरता से लेते हुए, जो तार होते हैं ना, बिजली के तार होते हैं, मतलब कोई भी तार जो है, जो अगर स्कूल के बगल से या फिर स्कूल के ऊपर से या फिर स्कूल के कहीं भी कोने में अगर आपके तार गुजरे हुए हैं तो वहां पे आपका परीक्षा केंद्र नहीं बनाया जाएगा, क्योंकि पचपन बच्चे मर गए थे इन्हीं तार के करंट से। तो दोस्तों ये बार यहाँ पे आप खबर पढ़ पा रहे हो कि पचपन छात्र घायल हुए थे इसी घटना की वजह से। ठीक है, तो इसीलिए आपका केंद्र ये स्कूल नहीं बनाए जाएंगे। ठीक है, यूपी बोर्ड ने पहली बार केंद्र के निर्धारण में यह शर्त लागू की है और काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी पहल है बच्चों की तरफ यूपी बोर्ड की तरफ से। बोर्ड की ओर से निर्धारित गाइडलाइन के अनुसार केंद्रों का परीक्षण केंद्र करते समय यहाँ पे निर्धारित कक्षा केंद्र समय सीमा और उसके साथ साथ सीमित कुछ खास बातें ध्यान में रखनी पड़ेंगी। यानी कि यहाँ पे कुछ बातें हैं जो यूपी बोर्ड अपने सभी स्कूलों को बताएगा, अगर उन बातों का फॉलो नहीं कर रहे होंगे स्कूल्स तो उनको आपका परीक्षा केंद्र नहीं बनाया जाएगा। जिन स्कूलों के ऊपर कोई हाई टेंशन बिजली का तार गुजर रहा हो या फिर स्कूलों के बीच में कोई सड़क और संपर्क मार्ग बना हो तो स्कूल को दो भागों में बांटा जा सकता है। उन्हें असुरक्षित एवं पर्यवेक्षण के दृष्टिगत केंद्र बनाए जा सकते हैं। यानी कि अगर कोई स्कूल के बगल से रोड आई है, जैसे कि कोई भी स्कूल आप मान लो आपके आसपास में, तो रोड अगर साइड से निकली है तो उस स्कूल को आधा केंद्र बनाया जाएगा, यानी कि आगे का हिस्सा छोड़ दिया जाएगा और पीछे के हिस्से से केंद्र बनाया जाएगा। इसी बीच यूपी बोर्ड ने परीक्षा केंद्रों को अंतिम रूप देने के लिए तैयार सूची कर दी है।
यहाँ पे समाज कल्याण विभाग की ओर से संचालित राजकीय आश्रम पद्धति के अवसरीय स्कूलों को यहाँ पे केंद्र नहीं बनाया जाएगा। जो राजकीय वाले हैं, जो समाज कल्याण के विभाग की तरफ से चलते हैं, उनको केंद्र नहीं बनाया जाएगा। और राजकीय स्कूलों को छोड़कर किसी अन्य स्कूलों को और परिसर के यदि प्रबंधक या फिर प्रधानाचार्य का आवास निर्मित होगा तो वहाँ दो हज़ार वर्ष दो हज़ार बीस के लिए परीक्षा केंद्र नहीं बनेंगे। यहाँ पे अगर प्रधानाचार्य का कार्यकाल की बात कर रहे हैं तो ये सब आपके काम की चीज़ें नहीं हैं। और यहाँ पे बात करते हैं नौ नवंबर को ऑनलाइन केंद्रों की लिस्ट आ जाएगी। यहाँ पे आपका सेंटर कहाँ पड़ने वाला है वो नौ तारीख को सबसे पहले आपको हमारे चैनल पे बता दिया जाएगा। सो पूरी बात यहीं पे लिखी हुई है कि नौ तारीख को यूपी बोर्ड की वेबसाइट पे बता दिया जाएगा। डब्ल्यू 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 डॉट जो है आपकी वेबसाइट, ठीक है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद U P M S P dot N I C dot in पे आपको पता चल जाएगा। फिलहाल मैं अपने चैनल पे लिस्ट अपलोड कर दूंगा, आप सब लोग मेरे चैनल पे आके देख सकते हो, ठीक है। तो यही पूरी बड़ी खबर आ रही थी, कुछ कॉलेजों को, स्कूल को यहाँ पे केंद्र नहीं बनाए जाएंगे, उनकी गाइडलाइन थी। और आपके लिए बहुत अच्छी खबर थी कि नौ तारीख को आपका इस बार बहुत जल्दी आपका परीक्षा केंद्र निर्धारित किया जा रहा है। सो फिलहाल इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है आपको, ठीक है, अपने सभी दोस्तों से फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर पर शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जनता इस वीडियो को देख सके। चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कर लेना। टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।